नमस्कार, मैं वर्शा सिनहा वीजें यूज में आप सभी का स्वाधत करती हूँ 14 तरवरी को वैलेंटाइन दे मनाया जाता है जिसे लोग त्यार का तेहुआर मानकर सेलिब्रेट करते हैं भारत में कपल्स अपने पार्टर को तौपे, चौकलेट्स आदी दे कर त्यार का जशन मनाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं, 14 तरवरी को ये वैलेंटाइन दे क्यों मनाया जाता है और ये नाम इसका कैसे पड़ा आज हम आपको वैलेंटाइन दे के इतिहास से जुड़ी हर एक बात बताने जा रहे हैं जो आपको शायद ही पता होगी रिपोर्ट के अनुसार औरिया औफ जॉक बस, डीव औरिजन नाम की एक बुप में वैलेंटाइन दे का जिक्र है ये रोम के एक पादरी संथ वैलेंटाइन के नाम पर मनाया जाता है संथ वैलेंटाइन दुनिया में प्यार को बड़ावा देने में माननेता रखते थे लेकिन रोम में एक राजा को उनकी ये बात पसंद नहीं थी और वो प्रेम विवा के खिलाप थे वो प्रेम विवा को गलत मानते थे संब्राट क्लाउडियस को लगता था कि रोम के लोग अपनी पत्नी और परिवार के साथ मजभूत लगाव होने की वज़े से सेना में भर्ती नहीं हो रहे हैं इस समस्या से निजात पाने के लिए कलाउडियस ने रोम में शादी और सगाई पर पाबंदी लगा दे थी पादरी वैलन्टाइम ने संब्राट के आदेश को लोगों के साथ नाइन साफी के तौर पर महसूस किया उन्होंने इसका विरोध करते हुए कई अधिकारियों और सैनिकों की शादियां भी कराई इसके बाद उन्हें 14 फरवरे को फांसी पर चड़ा दिया गया जिसके बाद उस दिन से हर साल इस दिन को प्यार के दिन के रूप में मनाया जाता है कई रिपोर्ट्स में सामने आता है कि संथ वैलेंटाइम ने जेल में रहते हुए जेलर की बेटी को खत लिखा था जिसमें अंध में उन्होंने लिखा था कि तुम्हारा वैलेंटाइम को पूरी दुन्या में यह पर्व मनाया जाता है और इसे अलागलक तरीकों से भी मनाया जाता है हालाकि कई देशों में इसे संस्कृति के खिलाफ मानकर इसके सैलिब्रेशन पर रोग भी लगा दी जाती है अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे चैनल विजे न्यूस दैनिक को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी अपडेट सबसे पहले आतार पहुंश सके विजे न्यूस की खबरें हिंदी में पढ़िये कहीं भी कभी भी पस्लोग इन करें www.vijaynews.in मोबाइल में हिंदी में खबरें पढ़ने के लिए Android यूजर Google Play Store से विजे न्यूस एप डाउन्डोड कर सकते हैं